माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने ईडी के दिए हुए आठ समन्स की अवहेलना करी। जब जब माननीय मुख्यमंत्री केजरीवाल जी समन के का निरादर करते हैं तो वो कानून का उल्लंघन करते हैं। 174 आईपीसी की जो याचिका ईडी ने फाइल करी थी उसमें ये नौबत ही नहीं आनी चाहिए थी। मैं कहूँगी कि बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है कि आज arvind kejriwal जी को जमानत लेनी पड़ी 174 आईपीसी की जो याचिका ईडी ने फाइल करी थी उसमें ये नौबत ही नहीं आनी चाहिए थी। ये नौबत इसलिए आई क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी ने ईडी के दिए हुए आठ समन्स की अवहेलना करी। जब जब माननीय मुख्यमंत्री केजरीवाल जी समन के का निरादर करते हैं तो वो कानून का उल्लंघन करते हैं। लेकिन आज ये तय हो गया कि उनकी उद्दंडता देश की कचहरी को भी मान्य नहीं है।
जी। हैं वो कोर्ट में पेश नहीं किए गए थे।
जी बिल्कुल भी नहीं, ये बेलेबल ऑफेंस है, इसमें तो bail मिलनी थी। लेकिन कितनी शर्मनाक बात है कि ये नौबत भी आई। देखिए, मैं बार-बार कहती हूँ कि पीएमएलए में ये अनिवार्य होता है, अगर आपको समन दिया गया है तो आपको उस समन के का आदर करते हुए जाकर जांच एजेंसी के समक्ष पेश होना है। लेकिन क्या करें, माननीय मुख्यमंत्री जी एक सामान्य व्यक्ति, एक आम आदमी के आवरण में बहुत ही खास व्यक्ति हैं और आज उसी का उनको खामियाजा भुगतना पड़ रहा है कि ईडी को कचहरी में जाना पड़ा और कचहरी ने भी उनकी बात नहीं मानी, अब उनको पेश होना पड़ा है। जमानत तो मिलनी थी क्योंकि ये एक बेलेबल ऑफेंस है।
ओके।